स्वागत बच्छों आपका Self Study के चैनल में और आज हम अपनी इस वीडियो के अंदर जहां पर सरकार ने तीनों कानून, कृशी कानून वापस लेने का ऐलान किया है, उसके बारे में चर्चा करने वाले हैं, कि नरेंदर बोधी जी ने अपने भाशन में तीनों कानूनों को व परकास संभव है, गुरु उपकारक है, पूर्ण शांती उनमे नहित है, गुरु ही तीनों लोकों में उजाला करने वाला परकास पुंज है, और सच्चा शिश्य ही ज्यान और शांती प्राप्त करता है, ये गुरु नानक जी के कथन है, तो आप सभी को गुरु नानक दे के अदर तीनो कानूनों को वापस लेने का इलान करते हुए कहा है कि वो अब शीथ काली जैसी शत्र स्टार्ट होने वाले है तो यहां पर वो चीजें लिखी हुई है कि पहला जो कानून है Farmers Produce Trade and Commercials Promotion and Faciliation Act 2020 के अंदर Farmers Empowerment and Protection ये था Agreement of Price Assurance and Farm Service Act 2020 और Essential Commodities Amendment Act 2020 ये तीन कानून आये थे जिसका लगातार विरोध चल रहा था, किसान बैठे थे इसका विरोध करने के लिए तो अपने भाशन में नरेंदर मोधी जी ने कहा है कि कुछ किसान, कुछ वर्ग किसानों का एक वर्ग जो है वो उनको अपनी बातें समझाने में समर्थ नहीं हुए हैं और वो माफी चाते हैं देश की जनता से कि भई या उन्होंने मतलब ये कानून समझा नहीं पाए हैं तो आगे कहते हुए अपने भाशन में कि जितनी परिशानिया हो रही है आर्थिक नुकसान हो रहा है तो उसको हटाते हुए ये तीनों कानून अब वापस लेने के उन्होंने फैसला किया है काफी सारे लोगों ने अभी तक बैठे हुए हैं वो ये कह रही हैं कि जब तक ये कानून पूर्ण रूप से वापस नहीं हो जाता पूर्ण रूप से का मतलब होता है कि जब तक पार्लेमेंट में पास ना हो जाए पार्लेमेंट में देखे कोई चीज पहले यहां पर कानून जब रूप लेती है तो वो तीनों, दोनों सदन से पास होती है, यानि लोकसभा और राजेसभा से वो पास होती है, फिर राष्टपती की मुहर लगती है, तब जाके वो कानून बनते हैं, तो एक समयधानिक परक्रिया है, और उसी समयधानिक परक्रिया से भी इस चीज को गुजरना होगा, अग के अंदर ये प्रोसेस वो स्टार्ट करने वाले हैं, नरेंदर मोधी जी ने बात बोली हैं, और साथ इसाथ का है कि जो किसान जो हैं, वो अब अपने घर पे जाई है, मतलब कि अपने खेतों में लोटी, अपने परिवार के पास लोटी है, और इस पावन दिन के उपर, फिर से एक नई शुरुवात करते हैं, तो ये एक करेंट इशू है, जो काफी टाइम से सुर्क्यों में बढ़न, मतलब रहा है, किसान बैठे रहे हैं, दिल्ली में टिक्री बोर्डर के उपर, या फिर दिल्ली के जितने आज-पास बोर्डर है, वहाँ पर वो बैठे हैं, लगातार धरना परदर्शन कर रही हैं, ज़िए वो ठंड हो, ज़िए वो गर्मी हो, वहाँ पर वो लगातार बैठे रहे हैं, तो एक राहत उनकिसानों को यहाँ पर मिल रही है, watching this video.